Hello students, this is Komal, your SST educator. Welcome back to your favorite channel Magnet Brains. Magnet Brains आपको प्रोवाइड कराता है हाई क्वालिटी एजुकेशन, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट। किंडरगार्टन से लेके क्लास ट्वेल्थ तक की CBSE बोर्ड के कोर्सेज के साथ साथ आपको अदर स्टेट बोर्ड के भी कोर्सेज अवेलेबल है इन हिंदी मीडियम, जैसे कि UP board, Bihar board, Delhi board के कोर्सेज। प्रॉपर सिस्टमैटिक वे में कोई दिक्कत परेशानी आपको नहीं होगी। डेली प्रैक्टिस सेट्स के क्वेश्चंस भी मिलेंगे, प्रैक्टिस भी करते जाइएगा। ई बुक्स और E-Notes के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है, तो भटकिएगा मत। हमारा आज का टॉपिक क्या रहेगा, हम करेंगे भाई मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। ये आज का हमारा बेसिकली काम रहने वाला है, क्योंकि क्या काम है मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस का। चैप्टर क्या है हमारा, inside our earth. अर्थ को इतने अच्छे से हमने समझ लिया है ना कि अब उसके मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हम लेकर आए कि अर्थ के अंदर भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्या है। तो ये चीज़ हम पढ़ने वाले हैं, जो कि एग्जाम से पहले ऑब्वियसली आपके बहुत काम आता है। आपको क्या करना है, आपको लाइक कर देना है मेरे मोटिवेशन के लिए और शेयर कर देना है अपने क्लासमेट्स को। और क्या करना है, कमेंट करके बता देना कि yes ma'am we are ready. Start करें बिना टाइम वेस्ट किए। जी बिल्कुल स्टार्ट करते हैं। What is the earth crust made up of? जो अर्थ की क्रस्ट है, अर्थ की जो क्रस्ट है वो किससे बनी होती है? ये अर्थ की क्रस्ट है क्या, याद करो क्या है अर्थ की क्रस्ट। ये हमारा अर्थ है, ये हमारा अर्थ है, तो यहाँ पे हमने देखा था ना। चलो अर्थ थोड़ा सा अजीब सा बन गया है, इसको हम क्या कर देते हैं, रब कर देते हैं। ये हमारा अर्थ है, तो हमने देखा था ना ये वाली लेयर रेड से कर देती हूँ, ये ऐसे अपर, ये जो ऐसे लेयर थी, हम इसको कुछ कह रहे थे, हम इसको क्या कह रहे थे, हम इसको क्रस्ट कह रहे थे। तो भाई यही जो क्रस्ट है, यही जो क्रस्ट है, जी नहीं है या आर है, चलो इसको अलग कर देते नहीं तो आप लोग कंफ्यूज हो जाओगे। तो यही जो क्रस्ट है वो किससे बनी हुई है बता दो। हमने बहुत अच्छे से चैप्टर में पढ़ा है, वेरी शॉर्ट क्वेश्चन है, शॉर्ट है, शॉर्ट में जल्दी समझ में आ जाएगी चीज, जल्दी बताइए। देखें, चलो देखते हैं। हमारी अर्थ की क्रस्ट जो बनी हुई है अलग अलग टाइप की, डिफरेंट टाइप ऑफ रॉक से। क्रस्ट में क्या है, रॉक होती है, डिफरेंट टाइप की रॉक से हमारी जो अर्थ की क्रस्ट है बनी हुई है। मतलब ये जो क्रस्ट है किससे बनी हुई है, डिफरेंट टाइप ऑफ रॉक से। याद रखना, यही जिस क्रस्ट की हम बात करें ना किससे बनी है, अलग अलग टाइप की रॉक से हमारी जो अर्थ की जो टॉप की लेयर है क्रस्ट बनी हुई है। आया है समझ में, कोई कंफ्यूजन दिक्कत तो नहीं? तो अर्थ की क्रस्ट किससे बनी है देख लो, परेशान मत होना, घबराना मत कि ये क्या पूछ लिया, ये हमने पढ़ा हुआ है हमारी बुक में चैप्टर में, ठीक है। चलो, what are igneous rock? Igneous rock क्या होती है बताओ, इग्नियस रॉक क्या होती है, व्हाट आर इग्नियस रॉक, जल्दी बताओ क्या होती है इग्नियस रॉक। हमने देखा था कि जब क्या होता है, ये जो मॉल्टन मैग्मा है, ये क्या होता है? मॉल्टन मैग्मा जब क्या होता है, अर्थ के सरफेस पे आता है। अर्थ के सरफेस पे आने के बाद कैसा हो जाता है ये? अर्थ के सरफेस पे आने के बाद सॉलिड हो जाता है, यानी हार्ड हो जाता है, है ना। कैसे? कूल डाउन होने के बाद, ठंडा होने के बाद कैसा हो जाता है? हार्ड हो जाता है, ठीक है। ठंडा होने के बाद हार्ड हो जाता है और सॉलिड फॉर्म में आ जाता है। तो क्या होता है उसको, उसके बाद क्या बनता है? इग्नियस रॉक। कौन सी रॉक बनती है हमारी? इग्नियस रॉक बनती है उसके बाद, ठीक है। हमसे पूछा है कैसे बनती है इग्नियस रॉक, क्या होती है, देखते हैं। When the molten magma cools, it becomes solid. Rock thus formed are called igneous rock. जब molten magma क्या होता है, ठंडा होता है। molten magma आता है, है ना, बिल्कुल अच्छा गर्म ऐसे ला, लावा जैसा कह लीजिए, मेल्टेड ऐसा मैग्मा आता है, फिर वो सॉलिड बन जाता है। ठंडा होने के बाद सॉलिड बन जाता है और किस में ट्रांसफॉर्म हो जाता है? जो रॉक बनती है वो इग्नियस रॉक में ट्रांसफॉर्म हो जाती है। जैसे कि एग्जाम्पल क्या है? बासल्ट। क्या हमारा एग्जाम्पल है? बेसाल्ट, ठीक है, बेसाल्ट इसका एग्जाम्पल है। तो इग्नियस रॉक कैसे बनती है? जब मॉल्टन मैग्मा होता है, कूल डाउन होता है, मतलब पहले निकलता है फिर कूल डाउन हो जाता है। कूल डाउन होने के बाद कैसा होता है? हार्ड हो जाता है। जो हार्ड फॉर्म में जो एक रॉक फॉर्म होती है उसी रॉक को हम क्या बोलेंगे? जो हार्ड होकर एक रॉक फॉर्म होगी उसी रॉक को हम बोलते हैं इग्नियस रॉक। आया समझ में? बहुत ईजी है। और इग्नियस रॉक को एक और चीज बोलते हैं, इग्नियस रॉक को एक और चीज बोलते हैं। मुझे अभी के अभी कमेंट में बताइए कि इग्नियस, इग्नियस रॉक को और क्या बोलते हैं, बताओ। याद आ रहा है कुछ हमने बोला था, क्योंकि शुरुआत इससे होती है, मॉल्टन मैग्मा के बाद पहली ये रॉक होती है। तो ये बताओ इग्नियस रॉक को क्या बोलते हैं? हमने एमसीक्यूज में भी कर, करा है और चैप्टर में तो पढ़ा ही पढ़ा है। बताओ जल्दी इग्नियस रॉक को और क्या बोलते हैं? कुछ ये बोलते हैं ना, हम बोलते कि नहीं बोलते? मैं कुछ गलत तो नहीं बोल रही, कुछ अलग तो नहीं बोल रही? क्या हम इग्नियस रॉक को प्राइमरी रॉक नहीं बोलते? बोलते हैं ना। तो क्या हो जाएगा भाई, ये तो हमने देख लिया, बट ये भी अगर पूछ लिया कि प्राइमरी रॉक किसे बोलते हैं, तो इग्नियस रॉक हमारी प्राइमरी रॉक होती है। क्यों? क्योंकि सबसे शुरुआत जो फर्स्ट स्टेज हमारी रॉक की जो पहली रहती है वो इग्नियस रॉक ही बनती है, ठीक है। कोई कंफ्यूजन तो नहीं? चलो, name the constituents of oceanic crust. भाई ओशनिक क्रस्ट किससे बनते हैं वो कॉन्स्टिट्यूएंट्स हमें बताने हैं। ओशनिक क्रस्ट किसके टाइम पे? क्रस्ट के दो देखे थे ना हमने, ओशनिक क्रस्ट और एक और चीज देखी थी हमने, याद करो, कॉन्टिनेंटल मास। तो इन लोगों के कुछ ऐसे कॉन्स्टिट्यूएंट हमने देखे थे, क्या देखे थे? इस टाइप के हमने कुछ कॉन्स्टिट्यूएंट्स देखे थे, कुछ याद करो, कुछ हमने क्या देखा था, अगर ऐसा नाम ले लूँ मैं, सियाल देखा था, एंड हमने कुछ सीमा देखा था, देन हमने कुछ नीफे देखा था, इस टाइप से। मतलब मैं जस्ट आपको हिंट दे रही हूँ, याद आ रहा है कुछ कौन से कॉन्स्टिट्यूएंट से बनी हुई है? हमसे पूछा है ओशनिक क्रस्ट का, हमसे पूछा है ओशनिक क्रस्ट का, तो ओशनिक क्रस्ट किससे बनी हुई है ये हमें बताना है, ठीक है।
तीन तो हमने देखे, sial, sima and gneiss, but oceanic crust किससे बनी है, जल्दी जल्दी से बता दो। ओशनिक क्रस्ट का क्या था? ओशनिक क्रस्ट का देखा था ना हमने, ये कुछ था, याद आया? सीमा था, सीमा देखा था, किससे बना हुआ था ये अभी हम देखते हैं। सीमा था और सीमा किससे बना हुआ था ये हम देखते हैं। The oceanic crust mainly consist of silica and magnesium. किससे मेनली बनी हुई है ये भाई? बनी हुई है सिलिका और मैग्नीशियम से बनी हुई है, इसीलिए इसको सीमा बोलते हैं। That mean C I silica के लिए, सॉरी एस आई सिलिका के लिए और M G M A sorry magnesium के लिए। किसके लिए? एम ए मैग्नीशियम के लिए, यानी क्या हो जाएगा? सिलिका हमारा आंसर हो जाएगा, सीमा हमारा आंसर हो जाएगा। आया समझ में? सीमा किसको बोल रहे हैं? यानी सिलिका और मैग्नीशियम ओशनिक क्रस्ट के लिए, तो सीमा हमारा आंसर हो जाएगा। वो एम ए है, एम ए है मैग्नीशियम के लिए, यानी लगाए ना, इससे समझ जाओ, ठीक है। वो गलती से टाइप हो गया होगा, बट एम ए यानी मैग्नीशियम के लिए, इसकी स्पेलिंग में आ रहा है ना एम ए, ठीक है। आया समझ में? आगे बढ़े, चल। What are fossils? Fossils क्या होते हैं? बहुत अच्छे से हमने पढ़ा है, हमने देखा था ना कुछ फॉसिल्स होते हैं, रिमेन्स ऑफ, रिमेन्स ऑफ किसके, किसके भाई रिमेन्स होते हैं? जैसे डेड बॉडीज हो गई, डिकम्पोज हो जाती है, किसके? एनिमल्स एंड प्लांट्स। किसके देखे थे हमने? एनिमल्स और प्लांट्स के रिमेन्स देखे थे, तो हम किसको बोलते हैं इसको? फॉसिल्स बोलते हैं। तो यहाँ देखते हैं यहाँ क्या लिखा है। The remains of the dead plants and animals trapped in the layer of rocks are called fossils. भाई क्या होता है, जब क्या हो जाता है, जो डेड है मतलब जो रिमेन्स रहते हैं किसके, डेड प्लांट्स के और किसके, एनिमल्स के, जो किसमें हो जाते हैं भाई, रॉक्स की लेयर में ट्रैप हो जाते हैं, ऐसे दब जाते हैं, उन्हें हम बोलते हैं फॉसिल्स। मतलब जो रॉक्स की लेयर धीरे धीरे बनती है उसमें ट्रैप हो जाते हैं, उनके जो भी रिमेन्स रहते हैं जब मर जाते हैं जानवर या एनिमल्स ऐसे सूख जाते हैं, डेड हो जाते हैं, तो डिकम्पोज होने लग जाते हैं धीरे धीरे, तो लेयर पे लेयर इनके ऊपर फॉर्म हो जाती है। अब ऐसा तो है नहीं जो अपर लेयर है वही है, क्योंकि हवा और पानी से क्या होता है, अदर अदर चीज़ें, मिट्टी या ऐसी चीज़ें उड़ उड़ के या बह के आ जाती दूसरी जगह, तो वहाँ पे जैसे रिमेन्स होंगे इनके तो दब जाते होंगे, ट्रैप हो जाते होंगे, अंदर ही दबे रह जाते होंगे। तो क्या होते हैं फॉसिल्स भाई, रिमेन होते हैं डेड और एनिमल्स प्लांट्स के अंदर, एनिमल और प्लांट्स के डेड, ठीक है, आया समझ में? आगे बढ़े, चलो। What happens when igneous and sedimentary rocks go under great heat and pressure? क्या होता है जब भाई हमारी इग्नियस रॉक और हमारी सेडिमेंट्री रॉक को क्या करा जाता है भाई, इनको हीट में रखा जाता है और प्रेशर में रखा जाता है, तो कुछ होता है ना जो फॉर्म होता है। क्या फॉर्म होता है? बहुत ही ईजी है, बहुत ज़्यादा ईजी है, बताओ। ये भी नहीं बताओगे तो मुझे बड़ा बुरा लगेगा। सोच लो, 10 सेकेंड है आपके पास। जब इग्नियस और सेडिमेंट्री रॉक को हीट और प्रेशर में रखा जाता है तो कौन सी क्या चीज़ फॉर्म होती है ये बताओ, जल्दी जल्दी से बता दो, क्या चीज़ फॉर्म होती है भाई हीट और प्रेशर में रख के। हमने देखा था ना कुछ ऐसा, कुछ देखी थी ना हमने, ये ये कुछ नाम देखा था कि नहीं देखा था? मेटामॉर्फिक कुछ नाम है, आ रहा है समझ में? आ रहा है नहीं आ रहा? देखते हैं इसमें क्या हमारा आंसर है। When igneous and sedimentary rocks undergo great heat and pressure, they form another type of rock. That newly formed rock is known as metamorphic rock. क्या होता है जब इग्नियस और सेडिमेंट्री रॉक जाती है किसमें, उनमें रखा जाता है बहुत ज़्यादा, उनको हीट और प्रेशर दिया जाता है। फिर क्या होती है, वो फॉर्म करती हैं, वो फॉर्म करती हैं अनदर टाइप ऑफ रॉक, वो फॉर्म करती है भाई अदर टाइप की रॉक, इसी को बोलते हैं, इसी न्यूली फॉर्म रॉक को क्या बोलते हैं हम, मेटामॉर्फिक रॉक। इसी नई फॉर्म रॉक को हम बोलते हैं मेटामॉर्फिक रॉक। आया समझ में? कोई कंफ्यूजन दिक्कत तो नहीं? ठीक है, आगे बढ़े और ये बताओ, फाइव क्वेश्चन हमारे हो गए हैं। आप लोगों ने अभी तक भाई लाइक किया है कि नहीं किया? भूल तो नहीं गए कहीं आप लाइक करना? लाइक करा है कि नहीं करा? कर दिया। मेरे को बहुत ठंड पड़ गई, मुझे बोलते हैं ना एक डायलॉग होता है कलेजे विच ठंड पै गई, ऐसा कुछ बोलते हैं, तो भाई मुझे, मुझे बहुत अच्छा लगता है, पेट्रोल मिलता है मेरी गाड़ी को जब आप लाइक कर देते हो। आगे बढ़े, चलो। व्हाट आर सेडिमेंट्स? ये सेडिमेंट्स क्या होते हैं? सेडिमेंट्री रॉक हमें पता है, बट ये सेडिमेंट्स क्या होते हैं ये मुझे नहीं पता है भाई, ये पूछ रहे हैं, आप कृपया करके मुझे उत्तर दें, आंसर दें, बताइए जरा क्या होते हैं सेडिमेंट रॉक या सेडिमेंट, सॉरी सेडिमेंट्री रॉक नहीं पूछा, सेडिमेंट्स क्या होते हैं बताओ, क्या होते हैं सेडिमेंट्स, जल्दी जल्दी से बता दो। हमने कुछ देखा था कि इग्नियस रॉक होती है जब टूटती है, है ना, रॉक्स ऐसे टूटते हैं, टकराते हैं, मतलब रोल डाउन होते हैं, टूटते हैं, टकराते हैं, फिर स्मॉल स्मॉल क्या बनते हैं, फ्रेगमेंट्स बनते हैं। तो फ्रेगमेंट्स और पार्टिकल्स को क्या बोलते हैं हम, उन्हीं को बोलते हैं हम सेडिमेंट्स। वही फ्रेगमेंट्स बनते हैं, इन्हीं को हम क्या बोलते हैं, इन्हीं को हम सेडिमेंट्स बोलते हैं। किसके फ्रेगमेंट्स रहते हैं? ब्रोकन रॉक्स के, भाई टूटे हुए रॉक्स के, जो रॉक्स टूटती हैं टकराती हैं उनके क्या रहते हैं, फ्रेगमेंट्स रहते हैं। तो क्या बनते हैं उनसे, सेडिमेंट्स बनते हैं, उसी को हम सेडिमेंट बोलते हैं। ठीक है, उसी को हम क्या बोलते हैं, उसी को सेडिमेंट बोलते हैं। देखते हैं हमारा answer. When rocks roll down, crack and hit each other and are broken down into small fragments, जैसे कि मैंने कहा, these smaller particles are called sediments. जब क्या होता है भाई, रॉक्स क्या होती है, रोल डाउन होती है, इसे रोल डाउन ऐसे लुढ़कते हुए जाती है, फिर एक दूसरे से जोर से टकराती है, क्या करती है, टकराती है और क्रैक हो जाती है। अब इतनी जोर से इतनी कोई हैवी रॉक आ रही है, ऐसे रोल डाउन होते हुए एक दूसरे टकराई, हिट हुई तो क्रैक क्रैक से आ जाने लग आने लगते हैं। ठीक है, क्रैक आते हैं, फिर वो टूट जाती है, स्मॉल स्मॉल छोटे छोटे टुकड़ों में हो जाती है, फ्रेगमेंट्स में आ जाती है। तो यही स्मॉलर पार्टिकल्स को हम कहते हैं, क्या बोलते हैं हम इनको, हम इन्हीं स्मॉलर पार्टिकल्स को बोलते हैं सेडिमेंट्स। आया समझ में? कोई कंफ्यूजन तो नहीं? ठीक है, आगे बढ़े, चल।
Why primary rocks और basic rocks are called igneous rock? क्यों क्यों ये जो प्राइमरी रॉक है, जो मैंने पूछा भी था आपसे और जिसको बेसिक रॉक भी बोलते हैं, इसको हम इग्नियस रॉक क्यों बोलते हैं? जो हमारी पहली रॉक स्टार्ट होती है मॉल्टन मैग्मा के बाद इग्नियस रॉक, उसे हम क्यों प्राइमरी और बेसिक, बेसिक रॉक बोलते हैं? जहां तक कि हमने देखा था कि मॉल्टन मैग्मा क्या होता है, जब मॉल्टन मैग्मा क्या होता है, क्या होता है जब मॉल्टन मैग्मा क्या होता है, कूल्स डाउन, ठंडा होता है, सॉलिडिफाइड हो जाता है, तब फिर क्या होता है, देन हार्ड रॉक फॉर्म्स। एक हार्ड रॉक होती है जो फॉर्म करती है, एक हार्ड रॉक बनती है। क्या होता है, मॉल्टन मैग्मा आएगा, ठंडा होगा, सॉलिड फॉर्म में आ जाएगा, यानी फिर वो जिससे जो हार्ड रॉक बनती है वो हो जाती है हमारी इग्नियस रॉक। क्या हो जाती है, इग्नियस रॉक। तो इसीलिए बोल रहे हैं प्राइमरी क्यों है, क्योंकि स्टार्टिंग रॉक बनने की स्टार्टिंग इससे, मतलब मॉल्टन मैग्मा आया। कैसे, अगर हम भाई साइकिल देखें रॉक की यहाँ से, तो मॉल्टन मैग्मा, ठीक है, उसके बाद हमारी इग्नियस रॉक, देन उसके बाद हमारी आती है सेडिमेंट्री रॉक, देन इनसे बनती है हमारी, उसके बाद आ जाती है हमारी मेटामॉर्फिक, फिर यहाँ पे ये बनाती है हमारी मॉल्टन मैग्मा। तो अगर हम साइकिल देखें, अगर हम ये रॉक साइकिल की बात करें, रॉक साइकिल की किसकी बात करें, अगर हम रॉक साइकिल की बात करें तो शुरुआत कहाँ से होती है, मॉल्टन मैग्मा रहता है। मॉल्टन मैग्मा से पहली हमारी बनती है ये हमारी igneous rock. Igneous rock sediments में टूटती है, मतलब छोटे छोटे पार्ट्स में टूट जाती है, टकरा के रॉक्स सेडिमेंट्स बनते हैं, वो सेडिमेंट्स जमा होते हैं, कहीं एक जगह कंप्रेस होते हैं, फिर वो क्या बना देते हैं, वो बना देते हैं सेडिमेंट्री रॉक। फिर जब सेडिमेंट्री रॉक इग्नियस रॉक को किसमें, हीट एंड प्रेशर में रखा जाता है, तो तीसरी रॉक हमारी बनती है मेटामॉर्फिक रॉक। फिर मेटामॉर्फिक रॉक क्या कहती है, जब आप लोगों ने इतना काम किया तो मैं भी क्यों ना काम करूँ, तो मैं भी शुरुआत से मॉल्टन मैग्मा बनाती हूँ। तो फिर से मॉल्टन मैग्मा पहली रॉक बनाता है, ठंडा होके कूल डाउन होके क्या होता है, एक हार्ड फॉर्म रॉक फॉर्म करता है, जिसे हम इग्नियस रॉक बोलते हैं। तो इसीलिए हम कह सकते हैं बेसिक जो शुरुआत होती है वो हमारी इग्नियस रॉक से होती है। तो क्या हो जाता है, इसलिए हम इसे बेसिक रॉक बोलते हैं। आया समझ में? इस तरीके की साइकिल रहती है, याद है हमने साइकिल पढ़ी थी, रॉक साइकिल, है ना, ऐसा था ना कुछ, दिख रहा है। चलो अब आंसर देखते हैं। Primary rocks or basic rocks are formed from the molten magma by cooling and solidification of matter. Therefore, primary rocks are called igneous rocks due to its formation. भाई अपनी फॉर्मेशन के कारण जिस तरीके से फॉर्म होती है, सबसे पहले किससे, मॉल्टन मैग्मा से शुरुआती तौर पे फॉर्म होती है, फिर ठंडी होती है, मैंने जैसे कि बताया, फिर सॉलिड फॉर्म में आती है, है ना, सॉलिड मैटर में आ जाती है, पहले निकलती है, है ना, मॉल्टन मैग्मा से आती है, फिर क्या होता है वो मैग्मा क्या होता है, एकदम से ठंडा होता है, ठंडा होने के बाद कैसा हार्ड हो जाता है, सॉलिड फॉर्म में आ जाता है। तो क्या बनती है हमारी, हमारी बनती है प्राइमरी रॉक, जिसे हम कहते हैं इग्नियस रॉक। वही पहली जो रॉक बनती है, जो पहली रॉक बनती है उसे इग्नियस रॉक बोलते हैं, इसके फॉर्मेशन के कारण। क्यों, मतलब मॉल्टन मैग्मा से जो पहली रॉक बनी वो पहली रॉक क्या होती है, इग्नियस रॉक कहलाती है। आया समझ में? मैंने बोला ना स्टार्टिंग शुरुआत हमारी होती है इग्नियस रॉक से, उसके बाद सेडिमेंट्री, उसके बाद मेटामॉर्फिक, फिर मेटामॉर्फिक से दोबारा मेल्टन मॉल्टन मैग्मा, ये हम पढ़ेंगे रॉक साइकिल में, ठीक है। आया समझ में? चल, What are minerals, how are they useful for mankind? Minerals क्या होते हैं और ये मैनकाइंड के लिए क्यों जरूरी होते हैं? जो मिनरल्स हैं भाई, जैसे हमने क्या कौन से कौन से मिनरल्स देखे थे हमारे, कोल हो गया, एक और बताओ, मैंने कोल बता दिया आपको, पेट्रोलियम मैं बता देती हूँ, एक और बताओ जो ऑर्नामेंट्स में भी हम पहन सकते हैं, बहुत ईजी ना, कोल हो गया हमारा, और क्या हो गया हमने देखा था गोल्ड, सिल्वर, ब्रास, है ना, बहुत सारे, कॉपर, आयरन एटसेट्रा। ये सारे क्या हैं, ये सारे हमारे क्या है, मिनरल्स हैं। ये क्या है, सारे हमारे मिनरल्स हैं। क्या सब यूज़ नहीं होते? क्या हम बोलते हैं लोहे की कढ़ाई या लोहे का तवा, ऐसा कुछ, आयरन, आयरन का यूज़ नहीं होता, कॉपर का यूज़ नहीं होता, गोल्ड सिल्वर सबका यूज़ होता है कि नहीं होता? होता है ना। तो क्या है अभी, क्या है ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट है ना। तो मैनकाइंड के लिए क्यों इंपॉर्टेंट नहीं होंगे? क्यों? क्योंकि भाई डेली बेसिस पे यूज़ हो रहे हैं, हो रही नहीं हो रही चीज़ें डेली बेसिस पे यूज़ हो रही कि नहीं हो रही? हम अगर गहने पहनते हैं, जो हम ऑर्नामेंट्स पहनते हैं तो गोल्ड ज्वेलरी, सिल्वर की ज्वेलरी पहनते हैं। अगर हम कोल का यूज़ करें, कोल पेट्रोल का, भाई पेट्रोल का गाड़ी चलाने के लिए यूज़ हो ही रहा है, है ना। सिल्वर की भी चीज़ें रहती काफ़ी सारी, हम रहता है हमारा ब्रास, कॉपर, आयरन वगैरह। तो क्या है ये सारी डेली यूजेस के चीज़ें बेसिस के हैं कि नहीं? डेली बेसिस के साथ साथ और भी अदर चीज़ों में, फैक्ट्रीज में, इंडस्ट्रीज में, और भी जगह क्या इन सब का यूज़ नहीं होता? होता है ना। तो क्या हमारे मैनकाइंड के लिए ज़रूरी है या नहीं? बिल्कुल ज़रूरी है। तो हमें बत-, बताना है भाई मिनरल्स क्या होते हैं। और साथ में मिनरल्स की एक और चीज़ हमने देखी थी कि इनकी क्या होती है, कुछ इनकी कुछ प्रॉपर्टीज होती है ना। कौन सी प्रॉपर्टीज होती है, याद आ रहा है? याद आ रहा है कि नहीं आ रहा? हमने चैप्टर में बहुत अच्छे से पढ़ा था। ये बताओ क्या होता है, कौन सी कौन सी प्रॉपर्टीज हमने कुछ पढ़ी थी? मैं बताती हूँ। हमने कुछ ऐसा पढ़ा था, केमिकल कंपोजिशन रहता है इनका, कुछ प्रॉपर्टीज रहती है ना, और कुछ फिजिकल भी पढ़ा था हमने, फिजिकल प्रॉपर्टीज पढ़ा था कि नहीं पढ़ा था, याद आ रहा है कि नहीं आ रहा है? पढ़ा था ना, याद आ गया। तो ऐसा हमारा मिनरल था, इस डेली बेसिस पे हमारे लिए इतना ज़्यादा ज़रूरी था, मतलब पड़ता है रोज़ की चीज़ों में। अगर हम इसकी बात करें, स्क्रीन की बात करें, इनमें से इनना इन किसी ना किसी चीज़ से इनमें जो चीज़ें यूज़ हुई है इसी जो मिनरल की होगी, तो क्या ये काम नहीं आ रही? कैमरा में कुछ भी जो चीज़ें बनी होगी, जो कैमरा जिन भी चीज़ों से बना होगा उनमें कहीं ना कहीं इनमें से कुछ ना कुछ चीज़ों का यूज़ हुआ होगा, तो क्या कैमरा काम नहीं आ रहा? तो क्या है भाई, बहुत यूज़ होता है। बाकी देखते हैं आंसर हमारा क्या कहता है। Minerals are naturally occurring substances which have certain physical properties and definite chemical composition. जैसे कि मैंने आपको अभी बताया कि मिनरल कैसे होते हैं, नेचुरली अकरिंग, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, कंफ्यूज मत होना। मिनरल कैसे होते हैं? नेचुरली फॉर्म होते हैं। नेचुरल क्या है? मिनरल नेचुरल है। मिनरल्स क्या है? नेचुरल है, इसको बना नहीं रहा है कोई। मिनरल जो नेचुरली अकरिंग है, इनके क्या है रहने, इनके एक फिजिकल प्रॉपर्टीज रहेगी और केमिकल कंपोजिशन भी हमें मिलेगा। फिजिकल प्रॉपर्टीज और केमिकल कंपोजिशन हमें मिलता है। Minerals are very important to human kind. भाई इंपॉर्टेंट है ह्यूमन काइंड के लिए मिनरल्स, वो तो है। वही हमसे पूछा है कि क्यों है इतने इंपॉर्टेंट, इसीलिए है। जैसे हम क्या क्या चीज़ों के लिए यूज़ कर सकते हैं, अगर फ्यूल के पर्पज से देखें तो हमें कोल मिलता है, नेचुरल गैस मिलता है, पेट्रोलियम के लिए बड़ा इंपॉर्टेंट है अगर फ्यूल चाहिए। अगर हम बात करें इंडस्ट्रीज में कैसे काम आता है, मैंने बताया ना इंडस्ट्रीज में आयरन की जरूरत पड़ती है, एल्यूमिनियम की जरूरत पड़ती है, गोल्ड की, यूरेनियम एटसेट्रा। और मेडिसिन की बात करें, फर्टिलाइजर्स की बात करें, तो इन सब में हमारे मिनरल्स यूज करते होते हैं। इसीलिए मिनरल्स ह्यूमन काइंड के लिए बहुत ज़रूरी है। क्या मेडिसिन, फर्टिलाइजर्स है ना, इंडस्ट्री की चीज़ें, फ्यूल, क्या ये ह्यूमन काइंड के लिए ज़रूरी नहीं? मतलब क्या हम इसे यूज़ नहीं कर रहे? तो अब जब हम इन्हें डेली बेसिस पे यूज़ कर रहे हैं, हमारी ज़िंदगियों के लिए, सर्वाइवल के लिए ज़रूरी हो रही हैं चीज़ें, तो क्या कह सकते हैं, इंपॉर्टेंट है कि नहीं है ना। और क्या होते हैं जो मिनरल्स होते हैं, नेचुरली अकरिंग सब्सटेंस होते हैं, ये याद रखना। ऐसा नहीं सोचो कि आप सोचोगे कि अरे यार ये तो बनाते होंगे गोल्ड वगैरह, हम ये बोलते हैं ना गोल्ड बनाया, गोल्ड ज्वेलरी, गोल्ड से ज्वेलरी बन रही है, वो बात अलग है, चीज़ें बन रही हैं, बट ये क्या है, नेचुरली अकरिंग सब्सटेंस से कंफ्यूज मत होना। आया समझ में? आगे बढ़े, क्या होता है मिनरल और क्यों इंपॉर्टेंट होते हैं? देखो भाई, मिनरल जो नेचुरली अकरिंग सब्सटेंस होते हैं, नेचर से हमें मिले, ठीक है, इनकी एक फिजिकल प्रॉपर्टी और केमिकल कंपोजिशन होता ही होता है, ठीक है। और क्या होते हैं, ह्यूमन काइंड के लिए इंपॉर्टेंट होते हैं, बट कैसे होते हैं? अगर हम फ्यूल के एग्जांपल देखें तो कोल, नेचुरल गैस, पेट्रोलियम क्या हमारे काम का नहीं? बहुत काम का है। अगर हम बात करें इंडस्ट्रीज के लिए तो इंडस्ट्री में क्या आयरन, एल्यूमिनियम, गोल्ड, यूरेनियम काम का नहीं? बहुत काम का है। मेडिसिन, फर्टिलाइजर्स काम का नहीं? बहुत ज़्यादा काम का है। आया समझ में? आगे बढ़े। और आपने ये कर दिया लाइक, ये बताओ लाइक करा कि नहीं करा, लाइक करा कि नहीं करा, और आंसर जो है आप कमेंट कर रहे हो कि नहीं कर रहे हो, ये बताओ, कर रहे हो ना, ठीक है ना। आगे बढ़ूं, चलो आप कह रहे हो तो भरोसा मैं कर लेती हूँ।
Differentiate between igneous and metamorphic rock. हमें डिफरेंस बताना है इग्नियस एंड मेटामॉर्फिक रॉक का। अ, याद करो इग्नियस रॉक को हम प्राइमरी रॉक भी कहते हैं क्योंकि शुरुआत इससे होती है, बट मेटामॉर्फिक रॉक तो क्या होती है, इग्नियस और सेडिमेंट्री रॉक से बनती है, जिसे हीट एंड प्रेशर में रखा जाता है, तब जाके भाई कन्वर्ट होती है मेटामॉर्फिक रॉक में। हमें क्या करना है, इनका डिफरेंस बताना है छोटा सा, तो देखते हैं इनका क्या डिफरेंस है। चलिए, They are formed when the molten magma cools and becomes solid. ये कैसे बनती है, इग्नियस रॉक कैसे बनती है? स्टार्टिंग का देखा था हमने कि मॉल्टन मैग्मा रहता है, कैसा होता है भाई, कूल डाउन होता है, फिर हार्ड हो जाता है, हार्ड होने के बाद एक रॉक बनती है। कौन सी रॉक होती है वो, कौन सी रॉक होती है वो, इग्नियस रॉक होती है, होती कि नहीं होती, जिसे हम प्राइमरी रॉक भी बोलते हैं क्योंकि सबसे पहली रॉक रहती है, जिसे हम प्राइमरी और बेसिक रॉक भी बोलते हैं। याद करो ऐसा कुछ था ना, पहले मॉल्टन मैग्मा रहता है, मॉल्टन मैग्मा ठंडा होता है, उसके बाद हार्ड हो जाता है, रॉक फॉर्म होती है जिसे प्राइमरी रॉक भी बोलते हैं, तो वही रॉक जो पहली बनती है वो इग्नियस रॉक होती है। तो ये हमारा फॉर्मेशन है किसका भाई, इग्नियस रॉक का। इस तरीके का मैंने आपको चार्ट के फॉर्म में बताया तो ईजी समझ में आ गया, ईजिली आपको समझ में आ गया। अब बात करें किसकी, मेटामॉर्फिक रॉक की, तो इसको रब करते हैं, मेटामॉर्फिक रॉक को देखते हैं क्या लिखा है इसमें। They are form due to great heat and pressure over igneous and sedimentary rock. जब क्या होता है, क्या मिलता है इनको, जब इनको मिलता है भाई हीट एंड प्रेशर, जब इनको हीट एंड प्रेशर मिलता है क्या बनाती है, ये बनाती है हमारी, ये बनाती है हमारी मेटामॉर्फिक रॉक। देखो इग्नियस एंड सेडिमेंट्री रॉक को क्या होता है, जब उनको हीट एंड प्रेशर दिया जाता है एक्सट्रीम, तब जाके मेटामॉर्फिक रॉक में तब्दील होती है। इसका फ्लो चार्ट है, ये जो है लिखा है वही चीज़ यहाँ है, इसीलिए आपको बना दिया ताकि इजी वे में समझ में आ जाए, जैसे उसका बताया ऐसे ही इसका बताया। आया समझ में? एक बार और रीड करते हैं और अच्छे से समझते हैं। देखो इग्नियस रॉक क्या होगी भाई, जब मॉल्टन मैग्मा पिघलता है, नहीं मतलब मॉल्टन मैग्मा रहता है ऑलरेडी पिघला हुआ, मतलब मेल्टेड मैग्मा, मैग्मा रहता है, अच्छा गर्म, वो क्या होता है ठंडा हो जाता है, ठंडा होने के बाद वो हार्ड बनता है, तो वही जो हार्ड हो जाता है तो उसी हार्ड फॉर्म में जो एक रॉक फॉर्म होती है जिसे प्राइमरी या बेसिक रॉक भी बोलते हैं, तो वही हमारी पहली रॉक होती है इग्नियस रॉक। ठीक है भाई, मेटामॉर्फिक रॉक क्या होती है, जो इग्नियस रॉक और सेडिमेंट्री रॉक को कैसे हीट एंड प्रेशर देके ट्रांसफॉर्म किया जाता है, किसमें भाई, मेटामॉर्फिक रॉक में, तो ऐसे बनती है मेटामॉर्फिक रॉक। एग्जाम्पल लें अगर किसका, इग्नियस रॉक का, तो क्या होता है एग्जाम्पल, बेसाल्ट होता है और ग्रेनाइट होता है। क्या होता है इग्नियस रॉक का एग्जाम्पल, बेसाल्ट और ग्रेनाइट। वेयर एज अगर बात करें मेटामॉर्फिक रॉक की तो किससे बनी होती है, क्ले जिसको स्लेट में चेंज करा जाता है, लाइमस्टोन जिसको मार्बल में चेंज किया जाता है, तो ये हो जाते हैं हमारे मेटामॉर्फिक रॉक के एग्जाम्पल। देख लीजिए इस तरीके से आपको स्क्रीनशॉट लेना है, आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं इस तरीके से डिफरेंस का। आया समझ में? आगे बढ़े, चल आगे बढ़ते हैं। Differentiate between rocks and minerals. अब हमें डिफरेंस बताना है भाई रॉक्स का और मिनरल्स का। रॉक्स तो हमें पता है थ्री टाइप्स की रॉक हम पढ़ते हैं, इग्नियस, मेटामॉर्फिक, है ना, और कौन सी हमारी जो सेडिमेंट्री। मिनरल्स हम देखते हैं अलग अलग टाइप के मिनरल्स होते हैं जो नेचुरली अकरिंग सब्सटेंस होते हैं, ठीक है, उनकी केमिकल एंड कैसी फिजिकल अपनी कंपोजिशन, अपनी प्रॉपर्टीज होती है जो ह्यूमन काइंड के लिए बड़े ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। अब हमें डिफरेंस बताना है, तो ये तो मैंने इन्फॉर्मेशन बता दी, डिफरेंस कैसा क्या है वो हम यहाँ देखते हैं। रेडी हैं आप? चलो देखते हैं। They are an aggregate of minerals. Rocks क्या है भाई, वो एग्रीगेट होते हैं किसके, मिनरल्स के। रॉक्स जो होते हैं मिनरल्स के एग्रीगेट होते हैं। हमने देखा था ये जो मिनरल का एक जो नेचुरल मास होता है, नेचुरल मास के मिनरल से अर्थ क्रस्ट में कुछ चीज़ फॉर्म होती है, तो वो क्या होती है, उन्हें रॉक बोलते हैं। जो अर्थ क्रस्ट में नेचुरल मास, किसके, मिनरल के नेचुरल मास से जो चीज़ फॉर्म होती है उसे हम क्या करते हैं, उन्हें हम रॉक्स बोलते हैं। आया समझ में? अब मिनरल्स क्या होते हैं, they contain and have atomic structure, जिनका एक अपना एटॉमिक स्ट्रक्चर और क्या होता है, कंटेन और, मतलब ओर्स रहते हैं। जैसे क्या होती है बेसिकली ये कह लीजिए जिनकी केमिकल प्रॉपर्टीज, ये भी कह सकते हैं आप, और फिजिकल प्रॉपर्टीज होती हैं, ठीक है। तो ये सब क्या हो जाती है, ये इसके अंदर मतलब आप ये भी लिख सकते हो कि स्ट्रक्चर, एटॉमिक स्ट्रक्चर में ये सब चीज़ें रहती है ना अपनी फिजिकल ये सब प्रॉपर्टीज, तो भाई मिनरल्स में क्या मिलेगी हमें, केमिकल और फिजिकल प्रॉपर्टीज मिलेगी, तो ये हो जाएगा। अब रॉक्स की बात करें तो they do not have definite chemical composition, इनका कोई डेफिनेट केमिकल कंपोजिशन नहीं होता, जो डिफाइंड एक पर्टिकुलर प्रॉपर केमिकल कंपोजिशन इनका हमें नहीं मिलेगा। रॉक्स का कभी सुना है कि ये केमिकल कंपोजिशन है ऐसा, बट हमें जो है केमिकल कंपोजिशन किसका मिलता है, हमें जो मिनरल्स का केमिकल कंपोजिशन मिलता है, जैसे कि मैंने लिखा, तो डेफिनेट एक केमिकल कंपोजिशन हमें डिफाइनेट मिल सकता है। आया समझ में? आगे बढ़े, ये डिफरेंस किसका है, हमने देखा रॉक्स एंड मिनरल्स का। आगे बढ़ते हैं, Differentiate between crust and core, किसके बारे में डिफरेंस बताना है हमें, डिफरेंस बताना है भाई क्रस्ट एंड कोर का। किसका डिफरेंस बताना है, क्रस्ट एंड कोर का। ये पहले तो हम ये बना लें, तो इसमें देखेंगे हमारा ये जो है अगर ये पार्ट हम ऐसे इसको ऐसे कर लें तो हमने देखा था ना कुछ ऐसा, ये वाला पार्ट हम कह रहे थे क्रस्ट, ये वाली लेयर हम कह रहे थे मेंटल, बट हमसे क्या पूछिए, हमसे कोर पूछिए, हमसे क्या पूछिए, क्रस्ट के साथ साथ कोर पूछिए। तो हमें इन दोनों का डिफरेंस बताना है। पहला डिफरेंस अगर देखें तो क्रस्ट क्या है, क्रस्ट हमारी जो है, अगर मैं एक डिफरेंस बताऊं तो अपर मोस्ट लेयर है, कोर को देखें इनर मोस्ट, याद आ रहा है ऐसा कुछ हमने देखा था डिफरेंस, हमें ऐसा कुछ था, ये डिफरेंस इनका होता है। बाकी समझे, आगे देखते हैं। It is the upper most layer of the earth surface, जैसे कि मैंने बताया भाई अपर मोस्ट लेयर होती है अर्थ की सरफेस की, ठीक है भाई, अच्छी बात है। It is the inner most layer of the earth surface, जो कि मैंने लिखा ही है भाई कि अंदर की लेयर होती है। The main mineral constituents are silica and alumina, that is Cl. क्या क्या होते हैं इनके मेन कॉन्स्टिट्यूएंट, कॉन्स्टिट्यूएंट? सिलिका होते हैं और एल्यूमिनियम, जिसको सीएल बोलते हैं, देखा था ना हमने। और इसके क्या होते हैं, नीफे, दैट मीन्स निकल और फेरस। क्या क्या देखा था, मतलब इसका बोल रहे हैं, इसके जो मेन कॉन्स्टिट्यूएंट होते हैं, सिंपल सिंपल अगर यहाँ लिख दूं तो इसके होते हैं अपना सीएल, ठीक है, इसका हो जाता है नीफे, इसका क्या हो जाता है नीफे, यानी सियाल मतलब सिलिका और एल्यूमिनियम। और अगर बात करें किसकी, अगर बात करें हम इसकी जो इनर मोस्ट लेयर हमारी कोर की, उसमें नीफे आने निकल और फेरस, आयरन जिसे बोलते हैं। तो ये डिफरेंस है हमारा किसका, क्रस्ट एंड कोर का। ये सबसे टॉप की लेयर होती है, फर्स्ट लेयर होती है, ये हमारी लास्ट लेयर होती है, इनर मोस्ट लेयर होती है। तो ये डिफरेंस है क्रस्ट एंड कोर का। ये मेंटल की बात अभी नहीं है, बट मैंने इसलिए बनाया ताकि याद आ जाए कि भाई हाँ इस टाइप की तीन हमने लेयर पढ़ी थी। आया समझ में? आगे बढ़े, चल। Rocks formation is a slow process. How? जो रॉक्स फॉर्म होती है वो एक स्लो प्रोसेस है, बहुत टाइम लगता है। क्यों लगता है देखते हैं। Formation of rock is slow process because of the following reasons. मतलब कुछ रीजंस है जिसके कारण हम कह सकते हैं जो रॉक्स का फॉर्मेशन है ना वो एक स्लो प्रोसेस है। Primary rock is a formed is formed from molten magma, then it cools and solidified. अब क्या होता है, प्राइमरी रॉक जो होती है, हमने देखा था मॉल्टन मैग्मा क्या होता है, जब कूल होता है, सॉलिड होता है, तब जाके पहली जो रॉक बनती है प्राइमरी रॉक, जिसे इग्नियस रॉक भी कहते हैं। Climate breaks the parent rocks into many smaller pieces. अब क्या होता है, जब क्लाइमेट होता है, मौसम के कारण जब ऐसे बह के, ऐसे गिर के, या मौसम के कारण टेम्परेचर फ्लक्चुएट हो रहा है या रॉक्स गिर रही हैं, तो क्या होता है भाई पीसेस में डिवाइड होती है। जब टूटती हैं, गिरती हैं, क्या होती है, अलग अलग पीसेस में डिवाइड हो जाती है। अब टोपोग्राफी क्या करती है, हेल्प करती है वेदरिंग ऑफ रॉक। टोपोग्राफी से क्या होता है, जो रॉक है टूटती है, टूट के क्या होती है, इधर उधर फैलने लग जाती है, फैल के मतलब इकट्ठा जम जम जाती है। हमने देखा था मतलब वेदरिंग मतलब क्या होता है, जब रॉक टूटती है ना तो ऐसे बह के एक जगह से इकट्ठा होने लग जाती है, ठीक है, जम के इकट्ठा होने लग जाती है। Time is one of the major factor in the formation of rock. और टाइम के कारण क्या होता है भाई, रॉक में, रॉक को फॉर्म होने में लग जाता है टाइम, मतलब रॉक को फॉर्मेशन में टाइम का बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस है। हमने देखा पहले जो प्राइमरी रॉक बनी, ठीक है भाई, प्राइमरी रॉक बनी, टेम्परेचर क्लाइमेट फ्लक्चुएट होने के कारण चट्टानें कई बार चटक जाती है, बहुत तेज़ गर्मी, कभी बारिश हो गई, कभी बहुत ठंड पड़ गई, तो चट्टानें कमज़ोर होने लग जाती है, रॉक्स कमज़ोर होती है, टूटती हैं। जब वो टूटती तो छोटे छोटे पीस में जो है नीचे साइड में जमा हो जाती है, तो धीरे धीरे वेदरिंग की प्रोसेस होती है। तो हमने क्या देखा, इसके कारण क्या है, टाइम के कारण जो रॉक फॉर्म होने में जो है टाइम लग जाता है। आया समझ में? तो ये पूरी प्रोसेस होती है रॉक बनने की। अब आ गया समझ में? चलो, discuss the various types of rock in detail. हमें क्या करना है भाई, जो अलग अलग टाइप की रॉक्स हैं उनको डिटेल में बताना है। पहली कौन सी है हमारी, इग्नियस है। पहली कौन सी है, इग्नियस है, ठीक है। इग्नियस के बाद हमारी दूसरी थी सेडिमेंट्री, लास्ट थी हमारी मेटामॉर्फिक, ठीक ही नहीं थी। हमें बोला है टाइप्स बताना है, इनको डिटेल में समझना है, अच्छे से लिखा है ना डिटेल, क्योंकि हमारा लॉन्ग आंसर टाइप है, तो लॉन्ग मतलब डिटेल में चीज़ें समझनी पड़ेगी। इग्नियस कैसे फॉर्म होता है, अगर हम यहाँ देखें इग्नियस मॉल्टन मैग्मा से, इग्नियस हमारा होता है मॉल्टन मैग्मा से, जो कूल हो जाता है, ठीक है, और हार्ड हो जाता है। देन अगर हम बात करें सेडिमेंट्री की, जो सेडिमेंट से बनता है, सेडिमेंट्स कंप्रेस हो जाते हैं, ठीक है। अगर हम बात करें किसकी, मेटामॉर्फिक की, तो किसको, इग्नियस एंड, इसको यहाँ से रब कर देती हूँ, हीट एंड प्रेशर। अगर हम देखें इसका जस्ट ऐसे ब्रीफ देखें तो इग्नियस रॉक क्या होती है, मॉल्टन मैग्मा कूल डाउन होता है, हार्ड हो जाती है, ठीक है। फिर सेडिमेंट्री रॉक, सेडिमेंट्स जो मिलते हैं उनको कंप्रेस करके जम जाती है तो रॉक बनती है। मेटामॉर्फिक, जब इग्नियस एंड सेडिमेंट्री रॉक को हीट एंड प्रेशर दिया जाता है तब हमारी मेटामॉर्फिक रॉक बनती है। तो इस तरीके से हमारी क्या है, ये हमारी मतलब रॉक का जो हम पढ़ेंगे डिटेल में ऐसी इंफॉर्मेशन है। बाकी इसको अच्छे समझेंगे तो कितने टाइप की रॉक है हमारी, इग्नियस, सेडिमेंट्री और मेटामॉर्फिक रॉक है, कैसे कैसे क्या बनती है, हम डिटेल में इसका आंसर क्या करेंगे, डिटेल में हम भाई इसका आंसर जानेंगे, ठीक है। चल देखते हैं कैसा क्या होने वाला है।
Igneous rock, there are three major types of rock. अगर देखें तो मेन जो है मेजर टाइप की रॉक होती है तीन, जो है इग्नियस रॉक होती है, दूसरी हमारी सेडिमेंट्री रॉक होती है, तीसरी हमारी मेटामॉर्फिक रॉक होती है। तो तीन टाइप की हमारी इंपॉर्टेंट रॉक्स होती है। इग्नियस रॉक से समझते हैं। When the molten magma cools, जैसे कि मैंने बताया जब मॉल्टन मैग्मा कूल हो जाता है, ठंडा ठंडा कूल डाउन हो जाता है, सॉलिड बन जाता है। Rock thus formed are called igneous, और जो रॉक फॉर्म होती है वो उसे इग्नियस बोलते हैं, जैसे basalt. They are also called primary rocks. There are two types of igneous rock. अगर इनको क्या बोलते हैं, इनको प्राइमरी रॉक्स भी बोलते हैं। जैसे कि मैंने बताया ना, यहाँ पे अगर हम बात करें किससे बन रहे हैं, मॉल्टन मैग्मा। अगर इसको चार्ट के फॉर्म में समझे, जैसे कि मैंने बताया था मॉल्टन मैग्मा से क्या बन रहा है, मॉल्टन मैग्मा हमारा कूल हो रहा है, molten magma cools down, cool down हो रहा है, उसके बाद हार्ड हो रहा है, रॉक बन रही है, जिस रॉक को हम प्राइमरी रॉक भी बोलते हैं, यानी हमारी हो जाती है ये इग्नियस रॉक, पहली रॉक जो बनती है। अब इस रॉक के भी बोल रहे हैं दो टाइप होते हैं, इस रॉक के भी टू टाइप्स होते हैं, इस रॉक के भी वन टाइप होता है, टू टाइप होता है, जिसको हम बोलते हैं, यहाँ पे स्पेस नहीं लिखती, इंट्रूसिव इग्नियस रॉक और रॉक एक्सट्रूसिव इग्नियस रॉक। देखो इंट्रूसिव में क्या होता है, इन इनसे आपको समझ में आ रहा है, जब जो मॉल्टन मैग्मा है ना अर्थ क्रस्ट के अंदर ही क्या होता है, अंदर ही क्या हो जाता है, सॉलिड, मतलब मॉल्टन मैग्मा रहता है, फिर क्या हो जाता है, ठंडा हो जाता है और वहीं पर ही सॉलिड हो जाता है, तो वो हो जाती है जो रॉक फॉर्म होती है वो होती है हमारी इंट्रूसिव इग्नियस रॉक। अब एक्सट्रूसिव क्या होती है, एक्सट्रूसिव वो होती है जब जो मॉल्टन मैग्मा जो क्रस्ट से आके, जो इंटीरियर जो अंदर से आके अर्थ क्रस्ट से आके सरफेस में आता है और कैसा होता है, कूल डाउन हो जाता है, ठंडा हो जाता है, तो ठंडा होने के बाद जो रॉक फॉर्म होती है वो हो जाती है एक्सट्रूसिव इग्नियस रॉक। आया समझ में? तो यही वो बता रहे हैं कि अगर इंट्रूसिव रॉक की बात करें तो sometimes the molten magma cools down deep, क्या होता है, अंदर ही डीप में, अंदर में ही, डीप इनसाइड में ही कूल डाउन हो जाता है, ठंडा हो जाता है। The earth crust, मतलब अर्थ क्रस्ट के अंदर में ही, डीप में ही जो मॉल्टन मैग्मा ठंडा हो जाता है। Solid rocks of formed are called intrusive igneous rock. Solid rock एक फॉर्म होती है जिसे हम बोलते हैं, जिसे हम क्या बोलते हैं, हम बोलते हैं इंट्रूसिव इग्नियस रॉक। ठीक है, समझ में आया, उसे क्या बोलते हैं हम, इंट्रूसिव इग्नियस रॉक बोलते हैं। आगे बढ़े, चलो एक्सट्रूसिव रॉक क्या होती है, when molten lava comes on the earth surface it rapidly cools down and becomes solid. Rocks formed in such a way on the crust are called extrusive igneous rock, जैसे ग्रेनाइट। अगर हम बात करें ऐसा मॉल्टन मैग्मा जो अर्थ की सरफेस पे आ जाता है और एकदम से कूल डाउन होता है, कैसा बन जाता है, सॉलिड बन जाता है। रॉक जो फॉर्म होती है इससे उसे बोलते हैं हम एक्सट्रूसिव इग्नियस रॉक, जिसे ग्रेनाइट बोलते हैं। ठीक है, आया समझ में? एक्सट्रूसिव इंट्रूसिव एक बार और देख लेते हैं जो इग्नियस रॉक क्या होती है। इग्नियस रॉक बनती है मॉल्टन मैग्मा से। मॉल्टन मैग्मा आता है, वो क्या करता है भाई, मॉल्टन मैग्मा आएगा, वो बहुत गर्म दिमाग करेगा, एकदम से क्या सा होता है, कूल डाउन हो जाता है। कूल डाउन होने के बाद एक हार्ड फॉर्म में आ जाता है, सॉलिड फॉर्म में आ जाता है और एक रॉक बनती है। जब पहली रॉक जब बनती है उसे हम प्राइमरी बोलते हैं। क्यों? क्योंकि पहली बनी बेसिक रॉक प्राइमरी रॉक बोलते हैं। और उसको क्या बोलेंगे? इग्नियस रॉक। इग्नियस रॉक के दो टाइप्स हमने देखे, एक्सट्रूसिव और इंट्रूसिव। इंट्रूसिव में क्या होता है, जब अर्थ क्रस्ट के डीप, मतलब अर्थ क्रस्ट के डीप इनसाइड ही क्या होता है, जो मॉल्टन मैग्मा है ठंडा हो जाता है, कूल डाउन हो जाता है, तब क्या बनता है वो, तब क्या बनाता है, तब वो बनाता है इंट्रूसिव इग्नियस रॉक। जैसे हमने एग्जांपल देखा बेसाल्ट। अगर हम बात करें एक्सट्रूसिव इग्नियस रॉक की, यानी जब क्या होता है, जब अर्थ क्रस्ट से निकल के जो सरफेस पे आ जाता है, वो जो मॉल्टन मैग्मा है सरफेस में आ जाता है, सरफेस में आने के बाद एकदम से ठंडा हो जाता है, एकदम से ज़्यादा टाइम नहीं लगाता, बहुत जल्दी ठंडा हो जाता है और हार्ड जो है, जो है उसमें आ जाता है, फॉर्म हो जाता है, हार्ड हो जाता है। वो क्या बनाता है, वो बनाता है extrusive igneous rock. Example granite. आया समझ में? तो ये है हमारी इग्नियस रॉक। आई होप बहुत अच्छे से समझ में आया हो। अब हम देखते हैं सेडिमेंट्री रॉक क्या होती है। सेडिमेंट्री रॉक क्या होती है, जो इग्नियस रॉक होती है कभी-कभी जैसे रोल डाउन हो जाती है, मौसम के कारण टेम्परेचर फ्लक्चुएट होने के कारण टूट जाती है, तो टूट जाने के बाद अलग-अलग उसमें पीसेस में बन जाती है, अलग-अलग फ्रेगमेंट्स में बन जाती है। अब यही फ्रेगमेंट्स को हम सेडिमेंट्स बोलते हैं। अब क्या होता है, वक्त के साथ साथ धीरे धीरे जो सेडिमेंट्स है टाइम लगा के क्या होते हैं, हवा के साथ और पानी के साथ, वाटर एंड एयर के साथ जैसे ट्रांसपोर्ट हो जाते हैं एक जगह से दूसरी जगह, हम बोलते हैं ट्रांसपोर्ट होना, ट्रांसपोर्टेशन। ट्रांसपोर्टेशन जैसे बाइक स्कूटी से हम क्या आते हैं, एक जगह से दूसरी जगह जाते हैं, तो ऐसे ही एयर एंड वाटर के साथ ट्रांसपोर्ट हो जाती हैं क्या ये सेडिमेंट्स। अब सेडिमेंट्स क्या होते हैं, धीरे धीरे जमते जाते हैं, एक के बाद एक लेयर बनती जाती, कंप्रेस हो जाते हैं और फिर हार्ड हो जाते हैं। तो ये क्या बनाती है, सेडिमेंट्री रॉक बनाती है। इसको समझते हैं यहाँ पे। It is formed by transported and deposited small fragments, rock by wind, water, etc. And these loose sediments are compressed and hardened to form layer of rocks. Example, sandstone made for, from grains and sand. ठीक है, ये एक मिनट, इसको रॉक्स है, टॉक्स हो गया गलती से। क्या बोल रहे हैं, मतलब ये बोल रहे हैं कि जब भाई यही वाली जो रॉक्स हैं, मतलब ये जो चीज़ें हैं, जो सेडिमेंट्स हैं, पढ़ा ना कि जो छोटे छोटे फ्रेगमेंट्स हैं, जो सेडिमेंट्स हैं क्या होते हैं, हवा और पानी के साथ, विंड एंड वाटर के साथ क्या होते हैं, एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसपोर्ट होते हैं और डिपॉजिट हो जाते हैं। धीरे धीरे डिपॉजिट होते रहेंगे, डिपॉजिट होते रहेंगे। जैसे अकाउंट में नहीं हम पैसे डिपॉजिट करते फिर हमारा एफडी बन जाती, खूब सारा बैलेंस हो जाता है, तो ऐसे डिपॉजिट करते रहेंगे और क्या होता है फिर हार्ड हो जाते हैं। हार्ड हो जाने के बाद क्या होते हैं, हार्ड लेयर हो जाती है रॉक्स की, तो जिसे क्या बोलते हैं, जिसे हम बोलते हैं सेडिमेंट्री रॉक। एग्जाम्पल जैसे सैंडस्टोन बनता है किनसे, सैंड के ग्रेन से, जो सैंड से, जो सैंड है रेत की ऐसे ग्रेन्स आती रहेगी उनसे बन जाएगा सैंडस्टोन। आया समझ में? लास्ट है हमारा मेटामॉर्फिक रॉक। जब क्या होता है, हमारी सेडिमेंट्री और इग्नियस रॉक को हीट एंड प्रेशर में रखा जाता है तो बनती है हमारी metamorphic rock. They are formed due to great heat and pressure Over igneous and sedimentary rocks, example clay, changes into slate and limestone into marble. जैसे इसका एग्जाम्पल ले, कैसे जब क्ले को चेंज कर लो मानो स्लेट में तो वो क्या बना रही है, यानी वो बना रही है हमारी मेटामॉर्फिक रॉक। अगर हम बोले लाइमस्टोन किसमें चेंज हो रही है, मार्बल में, यानी मेटामॉर्फिक रॉक बन रही है। मतलब हीट एंड प्रेशर दिया जा रहा है इग्नियस और सेडिमेंट्री रॉक को, तो बनती है मेटामॉर्फिक रॉक। तो इस तरीके से हमारी क्या है, ये इंपॉर्टेंट तीनों रॉक्स हैं, इसके बारे में हमने जाना। आया समझ में? आगे बढ़े, चलो। Explain basic features of the interior of the earth. जो अर्थ के इंटीरियर है उनके बेसिक फीचर्स हमें बताने। अर्थ के इंटीरियर में क्या क्या था, अर्थ के इंटीरियर में क्या क्या था हमने देखा था ना, ये ऐसा कुछ ऐसा बना हुआ था हमारी ड्राइंग में पहले ही, उसमें हम कुछ कह रहे थे, इसको इसको हम कह रहे थे ऊपर की चीज़ को हम इसको क्रस्ट बोल रहे थे, फिर इसको हम बोल रहे थे मॉल्टन, सॉरी मॉल्टन बोल रही मेंटल, मॉल्टन मैग्मा, मैग्मा बोल के जो है मेंटल मेंटल जैसा हो गया। उसके बाद यहाँ बीच का इसको हम बोल रहे थे कोर। हम ऐसा कुछ फीचर्स देख रहे थे, देख रहे थे कि नहीं देख रहे थे, याद आया? ऐसे कुछ फीचर्स हम देख रहे थे, समझे? चलो देखते हैं। The earth is made up of several concentric layers with one inside another, just like an onion. हमने देखा था जैसे ऑनियन की क्या होती है, प्याज की लेयर होती है ना, एक के ऊपर एक, ऐसे ही जो अर्थ की क्या होती है, लेयर होती है, एक के ऊपर एक अर्थ की क्या होती है, लेयर होती है। The basic features of the interior of the earth are, अगर हम इनके बेसिक फीचर्स को जाने तो कैसे हैं। पहले अगर क्रस्ट को देखें तो क्या है, it is the upper most layer of the earth. ये जो है ना अपर मोस्ट, सबसे टॉप की है ना यहाँ की, तो क्या है upper most layer of the earth which is thinnest of all the layers. सारी लेयर्स में सबसे ज़्यादा पतली होती है। क्या होती है भाई, जो क्रस्ट होती है अपर मोस्ट लेयर होती है और सारी लेयर में सबसे ज़्यादा थिनेस्ट होती है। It is about 35 kilometre on the continental masses and only 5 kilometre on the ocean floors. कैसी होती है ये? ये 35 किलोमीटर तक होती है कॉन्टिनेंटल मासेस में और सिर्फ 5 किलोमीटर होती है ओशन फ्लोर्स में। मतलब समझ रहे हैं, इसके अंदर कॉन्टिनेंटल मास होता है और ओशन फ्लोर्स होता है। क्या क्या होता है इसमें, अगर हम बात करें किसकी, इसको हटा दूं मैं, क्रस्ट की बात करूं, क्या होती है सबसे पहले अगर इसके फीचर्स पढ़ें, अपर मोस्ट लेयर होती है, फिर हमने क्या देखा था, थिनेस्ट लेयर भी होती है, अपर मोस्ट लेयर होती है और सबसे थिनेस्ट भी होती है। देन हमें क्या बोला, देन हमें बोला है कि अगर बात करें कॉन्टिनेंटल, हमें बोला है ना यहाँ पे कॉन्टिनेंटल मास और ocean floor and ocean floor कितना फैला हुआ है, ये अगर मैं यहाँ लिख दूं तो अब आपको क्लियर हो जाएगा। हमें बोला है 35 किलोमीटर, और ये क्या बोल रहे हैं यहाँ पे हमें हो जाएगा 5 किलोमीटर। आया समझ में? तो यही वो समझाना चाह रहे हैं, यही बता रहे हैं कि अपर मोस्ट लेयर है, थिनेस्ट लेयर होती है। कॉन्टिनेंटल मास क्या होता है इसका 35 किलोमीटर होता है और ओशनिक फ्लोर्स का कितना होता है 5 किलोमीटर का होता है। आया समझ में? आगे देखते हैं। The continental mass are made up of silica and aluminium. It is thus called Cl. S I means silica and Al means aluminium. आया समझ में? आया समझ में कि नहीं आया? ठीक है, कैसे होता है, जैसे यहाँ देख लें हम, क्या बोला है हमें सी एल, क्या होता है इसका जो है सी एल होता है सिलिका, और हमें क्या बोला है देखो सिलिका का एल एस आई है और एल्यूमिना। देन अगर ओशन फ्लोर्स की बात करें तो ओशन फ्लोर्स क्या क्या होता है, सीमा, मतलब है ना, यहाँ पे देखो, यहाँ पे दिखेगा हमें सिलिका एंड मैग्नीशियम। वैसे तो मैग्नीशियम का अगर फॉर्मूला ऐसे दिखा जाए तो एम जी होता है, बट अगर हम इसका लें एस आई और एम ए तो ये हो जाएगा सीमा। क्या लें, अगर इसका शॉर्ट फॉर्म बनाना है ना हमें, एस आई, हम सिर्फ इतना लें एस आई और एम ए तो ये बना रहा है हमारा सीमा। ऐसे ही एस आई और ए एल हमारा बना रहा है सी एल। ठीक है, तो इस तरीके से बताया गया है किसके बारे में, क्रस्ट के बारे में। अगर इसको ना देख के आप यहाँ भी देखोगे तो समझ में आ जाएगा कि क्रस्ट क्या होती है, अपर मोस्ट लेयर होती है और थिनेस्ट लेयर होती है। ठीक है, क्योंकि एक के ऊपर एक लेयर होती है, सबसे टॉप की लेयर होती है। कॉन्टिनेंटल मास कितना है, 35 किलोमीटर तक का है, और ओशनिक फ्लोर्स, ओशन फ्लोर्स कितने हैं, 5 किलोमीटर तक का। किससे बना है कॉन्टिनेंटल मास जो 35 किलोमीटर है, किस किस चीज़ से बना हुआ है, हम देख रहे हैं कि क्या क्या इसके कॉन्स्टिट्यूएंट्स हैं। इसके हैं C L that mean silica और एल्यूमिना, और अगर ओशन फ्लोर की बात करें तो सी-, सीमा यानी सिलिका और मैग्नीशियम। आया समझ में? तो ये इसमें मेंशन है, इस तरीके से आप देख सकते हैं। और ये मैंने लिखा है, चाहे तो आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए इस तरीके से। देखिए आगे बढ़े, बढ़ जाएं आगे, चल आगे बढ़ते हैं। मेंटल की बात करें, it is just beneath the crust which extends up to the depth of 2900 kilometre below the crust. ये क्रस्ट के नीचे होती है। क्या होती है क्रस्ट के नीचे? क्रस्ट के नीचे हमें मिलेगी मेंटल। ये देखा था ना अभी मैंने बनाया था थोड़ी देर पहले, इस तरीके से देखा जाए, ये हम, हमने लेयर ऐसी बनाई थी ऐसे ऐसे करके, तो ये पहली थी हमारी क्रस्ट और यहाँ पे हमारी थी मेंटल, थी ना, तो ये हमारी क्या दूसरी लेयर है। कितनी भी नहीं था, कितना मतलब फैली हुई है 2900 किलोमीटर तक। अब बात करते हैं कोर की। The inner most layer is core with the radius of about 35 kilometre. अगर बात करें जो इनर मोस्ट लेयर, इसको येलो कलर से करते हैं, समझ में आएगा। ये वाली लेयर, ये इनर मोस्ट लेयर कितना बोल रहे हैं, 35, 35 बोल रहे हैं, सॉरी कोर बोलते हैं, नाम बोलना है मुझे। और मैं क्या बोल रही हूँ, इसका रेडियस कितना है 35 किलोमीटर। कोर का रेडियस कितना है? 35 किलोमीटर। और ये किससे बनी है? इसके जो मेन जो कॉन्स्टिट्यूएंट्स हैं वो क्या है? वो है नीफे, दैट मीन्स नीफे, निकेल, फेरस, फेरस इसको और आयरन भी बोल लो क्योंकि इसका जो वो रहता है एफ ही रहता है। आया समझ में? अब क्या बोल रहे हैं, निकेल और फेरस इससे आयरन से बना है। तो the central core has very high temperature and pressure. ये जो बीच का कोर है, ये वाला जो बीच का एरिया है कैसा होता है? हाई हीट मतलब हाई टेम्परेचर और प्रेशर रहता है इसमें, हाई टेम्परेचर और प्रेशर रहता है। किसके बारे में पढ़ रही है? ये सारा सब कोर के बारे में है जो मैंने यहाँ लिखा ना। देखो मैं इसलिए लिख रही हूँ क्योंकि यहाँ लिखो एकदम से रीड करोगे समझ में नहीं आएगा, अगर ऐसे में लिख दो अलग अलग करके पार्ट्स में चंक्स में लिख दो ना तो जल्दी समझ में आता है, इसलिए मैंने लिखा। हमने क्या पढ़ा, कोर के बारे में पढ़े। तो ये भाई क्या है, इनर मोस्ट लेयर है अर्थ की, दिख रही है हमें इनर मोस्ट, ठीक है, अच्छी बात है। इसके कॉन्स्टिट्यूएंट क्या है, किस किस से बनी है? निकेल और फेरस से बनी है, नीफे से। कितनी रेडियस कितना है इसका? 3500 किलोमीटर। कैसा होता है ये भाई, यहाँ पे जो होता है, अगर हम बात करें बिल्कुल सेंट्रल कोर की, बिल्कुल बीच में यहाँ इस कोर की बात करें तो यहाँ पे कैसा मिलेगा हमें, हीट मिलेगा, मतलब हाई टेम्परेचर और इसमें प्रेशर रहेगा बहुत ज़्यादा। तो हमने देखा था ना कि अर्थ के सेंटर में क्यों नहीं जा सकते, क्यों? क्योंकि हाई टेम्परेचर और प्रेशर होता है तो जाना पॉसिबल नहीं हो पाता है। आया समझ में? तो ये क्या थी हमारे अर्थ के मतलब इंटीरियर के फीचर, मतलब हमने जाना किसके बारे में, हमने जाना क्रस्ट के बारे में, हमने जाना मेंटल के बारे में, हमने जाना कोर के बारे में। आया समझ में? तो लाइक कर दो फटाफट से भाई, मेरे एफर्ट्स को लाइक करना तो आपको बनता ही बनता है, तो लाइक कर दो, ठीक है। आगे बढ़े, कोई कंफ्यूजन दिक्कत तो नहीं? चलो, explain the entire process of transformation of the rock from one another. अब क्या करना है हमें, रॉक को क्या करना है, रॉक की प्रोसेस क्या करनी है, एक्सप्लेन करनी है। जब रॉक ट्रांसफॉर्म होती है एक से दूसरे में, मतलब रॉक साइकिल बेसिकली बतानी है। क्या बतानी है हमें, रॉक साइकिल। कैसी थी हमारी रॉक साइकिल, हमने क्या देखा था, हमने देखा था पहले भाई मॉल्टन मैग्मा, मॉल्टन मैग्मा के बाद हमने क्या देखा था, अगर इसको अलग कलर से करें, मॉल्टन मैग्मा के बाद हमने देखा था यहाँ पे हमें मिली थी इग्नियस रॉक। इग्नियस रॉक के बाद यहाँ पे हमें क्या मिली थी, यहाँ पे हमारी बनी थी सेडिमेंट्री रॉक, यहाँ पे हमारी बनी थी सेडिमेंट्री रॉक। देन यहाँ पे क्या बन गई थी, मेटामॉर्फिक रॉक। देन फिर वापस ये बोल रही थी कि मैं भी क्यों छूटूं, मैं भी हेल्प करूंगी। तो क्या बनी थी ये हमारी, इसने बना दिया था मॉल्टन मैग्मा। तो ये क्या बन रहा है हमारा, ये बन रहा है हमारा रॉक साइकिल बेसिकली। अब मॉल्टन मैग्मा क्या करता है, मॉल्टन मैग्मा का देखें तो चलो इसको इससे लिख देते हैं, येलो कलर से ही लिख देते हैं, हीट एंड प्रेशर। इसको क्या देते हैं, मतलब कूल डाउन होता है, ठीक है, कूल डाउन होता है, देन हार्ड हो जाता है तो रॉक बनती है। इग्नियस रॉक क्या, ये इग्नियस होती है। सेडिमेंट्स की बात करें तो सेडिमेंट में क्या होता है, सेडिमेंट्स डिपॉजिटेड होते हैं और कंप्रेस हो जाते हैं, ठीक है। उसके बाद ये क्या होती है, इन लोगों को हीट एंड प्रेशर दिया जाता है। किसको, कौन कौन किसको मिलता है भाई हीट एंड प्रेशर किसको दिया जाता है, दो रॉक हमने पढ़ी थी, इग्नियस एंड कौन सी थी हमारी सेडिमेंट्री। इस तरीके से हमारी प्रोसेस चलती, चलती कि नहीं चलती भाई, ये है हमारा रॉक साइकिल, इस टाइप का रहेगा हमारा रॉक साइकिल। आया समझ में? अब ये क्या होती है लास्ट, इसको भी फिर क्या होता है, इसको भी लिख देते हैं हीट एंड प्रेशर। इस तरीके की हमारी होती है रॉक साइकिल, दिख रही है, देखो इसको अच्छे से कि शुरुआत मतलब मॉल्टन मैग्मा से ही होती है। मॉल्टन मैग्मा कूल डाउन होता है, देन हार्ड हो जाता है, क्या बनाता है यहाँ पे इग्नियस रॉक बनाता है। तो ये हमारी पहली रॉक बनती है, क्या है हमारी फर्स्ट रॉक। देन सेडिमेंट्स आते हैं, मतलब रॉक टूटती सेडिमेंट्स में बनते हैं, डिपॉजिट होते हैं, कंप्रेस हो जाते हैं, तो हमारी दूसरी रॉक बनती है जो हमारी होती है सेडिमेंट्री रॉक। देन भाई हीट एंड प्रेशर दिया जाता है इग्नियस और सेडिमेंट्री रॉक को, तो क्या बनती है हमारी थर्ड रॉक हो जाती है, वो हमारी मेटामॉर्फिक रॉक बनाता है। देन फिर इसको मेटामॉर्फिक रॉक बोलती है कि मैं भी क्यों पीछे रहूँ, मैं भी अपनी भागीदारी दूंगी, तो मैं भी क्या करूँगी, मुझे भी हीट एंड प्रेशर दो, तो ये बनाती है फिर रॉक साइकिल। मतलब ये फिर मॉल्टन मैग्मा बनाती है तो ये कंप्लीट हो जाती है रॉक साइकिल। क्यों? क्योंकि मॉल्टन मैग्मा बनेगा, दोबारा फिर मॉल्टन मैग्मा से इग्नियस रॉक बनेगी, फिर उससे सेडिमेंट्री बनेगी, फिर इन दोनों से बनेगी मेटामॉर्फिक, फिर मेटामॉर्फिक जो है जो है पिघलेगी, हीट एंड प्रेशर में डालेंगे और वो बन जाएगी मॉल्टन मैग्मा। तो इसी तरीके से हमारी रॉक साइकिल रहेगी। देखो चाहो तो आप स्क्रीनशॉट इसका क्लिक कर सकते हो, देख लो फटाफट से, समझे आंसर को अच्छे से। चलो इसको हटा देते हैं।
Rock cycle, one type of rock changes to another type under certain conditions in a cyclic manner. This process of transformation of the rock from, from one to another is called rock cycle. अगर बात करें रॉक साइकिल क्या होती है, जब एक रॉक चेंज होती है अनदर टाइप, मतलब अदर टाइप की रॉक में एक सर्टेन कंडीशन, मतलब एक सर्टेन मैनर में एक प्रॉपर कंडीशंस रहती है। जैसे हमने देखा ना हीट एंड प्रेशर रहता है, या हमने देखा कूल डाउन हो जाता है या रैपिडली कूल हो जाता है, तो ये सारी हमने कंडीशंस देखी कैसे साइक्लिक मैनर में, तो ये हो जाती है रॉक साइकिल, जब एक रॉक दूसरी रॉक में ट्रांसफॉर्म होती है। This process of transformation of the rock from one to another is called rock cycle. और यही तरीके से जो हम बोलते हैं ना ट्रांसफॉर्मेशन होता है रॉक का, जब एक रॉक से दूसरी रॉक में ट्रांसफॉर्म होती है तो ये हो जाती है हमारी, बनाती है हमारी रॉक साइकिल। क्या बनाती है हमारी rock cycle. Process of transformation in rock cycle, process क्या रहती है, कैसे कैसे होती है देखते हैं। When molten magma cools down, it solidifies to become igneous rock. जब molten magma cool down हो जाता है तो क्या बन जाती है हमारी पहली igneous rock। क्या बन जाती है हमारी पहली, ये बना देती है हमारी पहली igneous rock. When igneous rock are broken down into small particles, जब igneous rock small particles में टूट जाती है वो ट्रांसपोर्ट हो जाती है दूसरी जगह। जैसे किसके थ्रू ट्रांसफर होती है, ट्रांसपोर्ट किसके थ्रू होती है, मुझे कमेंट में अभी के अभी बताओ ट्रांसपोर्ट किसके थ्रू होती है। पता चले मैं ही मैं बता रही हूँ और आपकी तरफ से कोई आंसर नहीं आ रहा। हमने देखा था किसके थ्रू होती है, किसके थ्रू ट्रांसपोर्ट होती है, water and wind. Water and wind के थ्रू ट्रांसफर होती कि नहीं होती, होती है ना, वाटर एंड विंड के थ्रू ट्रांसफर होती है। फिर क्या होती है, एक जगह इकट्ठा होती जाती है, तो क्या बनाती है हमारी सेडिमेंट्री रॉक्स। मतलब जब ये जो इग्नियस रॉक टूटती है, जैसे ये टूट रही है, फिर वाटर एंड विंड के थ्रू ऐसे जम जा रही है, एक जगह डिपॉजिट हो जा रही है, तो ये बन गई सेडिमेंट्री रॉक। दूसरी हमारी सेडिमेंट्री रॉक बन गई। अब अगर तीसरी की बात करें तो नेक्स्ट में देखते हैं। When the igneous and sedimentary rocks are subjected to heat and pressure, they change into metamorphic rock. जब क्या होता है, इग्नियस और सेडिमेंट्री रॉक को क्या करा जाता है, हीट में और प्रेशर में रखा जाता है, तो किसमें चेंज हो जाती है, मेटर, मेटामॉर्फिक रॉक में। मतलब इसको और इसको क्या रखा जाएगा, हीट एंड प्रेशर में, किसमें, हीट एंड प्रेशर में रखा जाएगा, क्या बन जाएगी हमारी मेटामॉर्फिक रॉक। अब मेटामॉर्फिक रॉक तो बन गई, आखिरी की साइकिल तो कंप्लीट करनी ना, साइकिल मतलब ऐसा चलते रहना है, चलते रहना है। Metamorphic rocks which are sti-, still under great heat and pressure melt down to form molten, molten magma. अब ये भी क्या रहेगी, हीट एंड उसमें रह, रहने दो उसको, अगर हीट एंड प्रेशर में रहने दो तो ये क्या बना लेगी, ये बना लेगी मॉल्टन मैग्मा। इसने बनाया मेटामॉर्फिक रॉक, यहाँ से बनी मॉल्टन मैग्मा। अब क्या होगा, जब दोबारा मॉल्टन मैग्मा बन रहा है तो फिर क्या होगा, वो यहाँ पे कूल डाउन होगा, हार्ड होगा और क्या बना लेगा, हमारी इग्नियस रॉक। तो इसी तरीके से हमारी जो साइकिल है ऐसे ऐसे क्या होती जाएगी, साइकिल हमारी चलती जाएगी। आया समझ में? पहले इग्नियस रॉक बनी मॉल्टन मैग्मा से, इग्नियस रॉक के बाद सेडिमेंट्री रॉक बनी, दोनों ने मिलकर मेटामॉर्फिक रॉक बनाया, मेटामॉर्फिक रॉक ने आखिरी में मॉल्टन मैग्मा बनाया, तो मॉल्टन मैग्मा से दोबारा इग्नियस रॉक बनेगी। तो यही होती है हमारी रॉक साइकिल। आई होप आपको बहुत ही अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो कॉमेंट करके बता दो और लाइक कर दो फटाफट से। सो, इसी के साथ जो है हमारे मोस्ट important questions बड़े ही इंटरेस्टिंग तरीके से एंड होते हैं। इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीज़ें हमने बहुत अच्छे से डिस्कस करी। भाई रॉक साइकिल क्या है, बड़ा ही इंपॉर्टेंट है। अर्थ की जो लेयर्स हैं ये दोनों दो तीन चीज़ें तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बाकी सब भी है बट ये दोनों चीज़ें तो अच्छे से समझ ही लो, आपको ज़्यादा से ज़्यादा क्या होगा, फ़ायदा होगा। इसी के साथ ये वीडियो एंड होती है। अगर आप और वीडियो के लेक्चर्स देखना चाहते हैं तो Magnet Brains के यूट्यूब चैनल, एप्लीकेशन और वेबसाइट पे आप देख सकते हैं। E-Notes और ई बुक्स के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है। ये हाई क्वालिटी के कोर्सेज हैं जो कि हंड्रेड परसेंट फ्री आपको अवेलेबल हैं। आप हमें अदर प्लेटफॉर्म पर भी फॉलो कर सकते हैं, फेसबुक, इंस्टाग्राम, एक्स, टेलीग्राम और व्हाट्सएप पे। ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। अपना ख्याल रखें। Thank you so much for watching.